हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आज आप लोगों ने अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया होगा। तो चलिए देखते हैं कल Expiry के दिन Bank Nifty और निफ्टी में कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, पहले हम देखेंगे Bank Nifty और उसके बाद देखेंगे निफ्टी। तो आप लोग देख सकते हैं हम निफ्टी बैंक के चार्ट पे आ चुके हैं। तो देखिए आज के दिन क्या हुआ, फ्लैट ओपनिंग हुई Bank Nifty और उसके बाद एक अप मूवमेंट दिखाई और उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक रेंज में फंस चुकी थी। और मैंने आप लोगों को कई बार कहा है जो ऐसे मार्केट के अंदर हमें ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे क्या होता है, हमारा यहाँ पे प्रीमियम डीके होता है, लेकिन आप लोग ऐसे मार्केट के अंदर अगर ट्रेड लेते हो तो ऐसे मार्केट के अंदर आप लोग नुकसान ही करते हो। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे मार्केट में आप लोगों को ट्रेड अवॉइड करना है। ठीक है दोस्तों, आज के दिन देखिए क्या हुआ, आज एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस के पास Bank Nifty ने क्लोजिंग दिया है। आप लोग देख सकते हैं ये एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है जहां पे आज क्लोजिंग दिया है। ठीक है दोस्तों, चलिए मैं आप लोगों को चार्ट थोड़ा छोटा करके दिखाता हूं ताकि आप लोगों को जो है यहाँ पे चीज़ें क्लियर हो सके। देखिए ये जो है एक बहुत ही इम्पोर्टेंट लेवल है जिस लेवल के पास आज Bank Nifty ने क्लोजिंग दिया है। ठीक है दोस्तों, ये लेवल अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लें। अब हमारा सेंटीमेंट क्या हो गया, बुलिश हो गया। ठीक है दोस्तों, अब हमारा जो Bank Nifty का सेंटीमेंट है वो अब न्यूट्रल से बुलिश हो गया। क्यों? क्योंकि इसने आज ये लेवल पे क्लोजिंग दिया है जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट लेवल था, जो कि हमारा एक रेजिस्टेंस के रूप में कामकाज कर रही थी और इसी रेजिस्टेंस के नीचे आज के दिन क्लोजिंग दिया है। तो हो सकता है कल के दिन जो है बहुत ही बड़ा गैप अप खुलने की संभावना है Bank Nifty. अगर आप लोगों ने पुट होल्ड कर रखा है तो सावधान हो जाइए, क्योंकि मार्केट का जो सेंटीमेंट है आज के दिन बुलिश हो गया है। तो अगर आप लोगों ने पुट होल्ड कर रखा है तो कल के दिन नौ पंद्रह पे मार्केट ओपन होगी, नौ बीस में अपना पोजीशन को काट लें। अब चलिए हमारा वन डे का चार्ट के अंदर क्या सिनेरियो बन के आ रहा है, चलिए दोस्तों हम देख लेते हैं वन डे का चार्ट। तो देखिए दोस्तों, अब हम वन डे के चार्ट पे आ चुके हैं। देखिए आज के दिन जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है Bank Nifty के अंदर, एक बुलिश कैंडल का यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है। ठीक है दोस्तों, और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एक डब्लू पैटर्न का भी यहाँ पे फॉर्मेशन हो रहा है। तो इससे तो साफ पता लग गया जो Bank Nifty के अंदर अब हमें बुलिश रहना है, ना हमें यहाँ पे बियरिश होना है, ना हमें यहाँ पे न्यूट्रल रहना है। अब हमें यहाँ पे क्या रहना है, बुलिश रहना है। ठीक है दोस्तों, अब चलिए देख लेते हैं इंट्राडे के बेस पे कौन कौन सा लेवल निकल के आ रहा है Bank Nifty के अंदर ट्रेड करने के लिए कल के दिन। तो चलिए दोस्तों, अब हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे आ गए हैं और कल के दिन के लिए कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आ रहा है, चलिए दोस्तों अब हम देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, अगर कल के दिन bank Nifty gap up opening होती है, वो कौन सा लेवल होगा, वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है बयालीस हज़ार पाँच सौ।
इकसठ का। अगर इस लेवल के ऊपर ओपनिंग होती है तो ऐसे कंडीशन में हमें यहाँ पे इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है, हमें यहाँ पे वेट करना है। अगर यहाँ पे पाँच मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब हम यहाँ पे कॉल बाय करेंगे, वो भी कम क्वांटिटी के साथ कॉल बाय करेंगे, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे टारगेट हम रखेंगे सिर्फ 100 पॉइंट का, यहाँ पे हम टारगेट रख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और हम इस लेवल तक जो है टारगेट रखेंगे जो कि लेवल है बयालीस हज़ार सात सौ का, ठीक है दोस्तों। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लें, क्योंकि इस लेवल से सेलर, फ्रेश सेलर एक्टिव हो सकते हैं और यहाँ से जो है Bank Nifty गिरावट दिखा सकती है। तो यहाँ पे आप लोगों को अपॉर्चुनिटी मिल सकता है पुट बाइंग करने का, क्योंकि कल के दिन Expiry भी है। तो अगर यहाँ पे रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होगी तो आप लोग यहाँ पे पुट बाय करें और पहला टारगेट आप लोगों का पुट साइड की तरफ रह सकता है बयालीस हज़ार पाँच सौ इकसठ का और दूसरा टारगेट जो आज का क्लोजिंग है, और ये क्लोजिंग प्राइस होता है, आप लोग जरूर अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लें। दूसरा टारगेट आप लोग का क्लोजिंग प्राइस रह सकता है जो आज का क्लोजिंग है, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद आप लोग यहाँ पे एसएल को ट्रेल कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा हमारा लेवल बयालीस हज़ार तीन सौ का लेवल। अगर यहाँ पे ओपनिंग होती है, इस लेवल पे ओपनिंग होती है, तो ऐसे कंडीशन में हमें यहाँ पे ना कॉल बाय करना है ना पुट बाय करना है। जब तक यहाँ पे इस लेवल को ब्रेकडाउन नहीं करेगी तब तक हम यहाँ पे जो है पुट नहीं बाई करेंगे, ठीक है दोस्तों। अगर यहाँ पे पाँच मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब हम यहाँ पे कॉल बाई करेंगे और पहला टारगेट हमारा यहाँ पे रह सकता है बयालीस हज़ार तीन सौ तिरासी का और दूसरा टारगेट हमारा यहाँ पे रह सकता है बयालीस हज़ार चार सौ तिहत्तर का, जो कि आज का क्लोजिंग है, ठीक है दोस्तों। अगर यहाँ पे पाँच मिनट का कैंडल नहीं सस्टेन कर पाती है गैप डाउन खुलने के बाद, आप लोग अपने चार्ट के ऊपर इस लेवल को मार्क कर लें। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है कल के दिन ट्रेड करने के लिए, जो कि लेवल है बयालीस हज़ार तीन सौ का। अगर इस लेवल को ब्रेकडाउन कर देगी तब हम यहाँ पे पुट बाय करेंगे और कम क्वांटिटी के साथ पुट बाय करेंगे और लंबा टारगेट यहाँ पे नहीं रखना है आप लोगों को, सिर्फ सौ पॉइंट का ही टारगेट रखें, ठीक है दोस्तों। ये गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो तो हो गया। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन फ्लैट खुलती है Bank Nifty, वो कौन-कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि एक पूरा जोन है बयालीस हज़ार तीन सौ तिरासी से लेके बयालीस हज़ार चार सौ तिहत्तर के बीच में अगर खुलती है तो आप लोगों को ऐसे में कॉल और पुट नहीं बनाना है। आप लोगों को एक पर्टिकुलर लेवल का या तो ब्रेकआउट या तो ब्रेकडाउन होगी तब हम यहाँ पे जो है अपना पोजीशन बनाएंगे। सपोज कर लीजिए अगर बयालीस हज़ार चार सौ तिहत्तर का जो लेवल अगर इसको ब्रेकआउट कर जाएगी तब हम यहाँ पे कॉल बाय करेंगे और टारगेट यहाँ पे लंबा नहीं रखेंगे, हम यहाँ पे सिर्फ सौ से लेके डेढ़ सौ पॉइंट का यहाँ पे टारगेट रख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अगर ये वाला लेवल ब्रेकडाउन कर जाती है जो कि लेवल है बयालीस हज़ार तीन सौ तिरासी का, तब हम यहाँ पे पुट बाय करेंगे और ये अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा आप लोगों के लिए यहाँ पे पुट बाई करने का, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग यहाँ पे जो है पुट बाई कर सकते हैं इस लेवल पे, जो कि लेवल है बयालीस हज़ार तीन सौ तिरासी का। तो दोस्तों आशा करता हूँ Bank Nifty के सारे लेवल जो है आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अब चलिए देख लेते हैं निफ्टी का क्या हाल चाल है और कल के दिन कैसा कामकाज कर सकती है। तो चलिए दोस्तों अब हम निफ्टी के चार्ट पे चलते हैं। तो देखिए दोस्तों अब हम निफ्टी के चार्ट पे आ चुके हैं। निफ्टी भी आज जो है फ्लैट खुली थी और उसके बाद एक मूवमेंट यहाँ पे दिखाई यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे रेंज में फंस चुकी थी। तो ऐसे मार्केट के अंदर हमें ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए क्योंकि यहाँ पे प्रीमियम डीके होता है और यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो लॉस होता है एक बिगिनर का सिर्फ प्रीमियम डीके के वजह से होता है। तो ऐसे मार्केट के अंदर आप लोग ट्रेड को अवॉइड करें, ऐसे मार्केट के अंदर बिल्कुल भी ट्रेड ना करें। अब चलिए देख लेते हैं कल का जो है मूवमेंट कैसा रहने वाला है निफ्टी के अंदर। तो चलिए दोस्तों अब हम वन डे का चार्ट देख लेते हैं, वहाँ पे क्या मूवमेंट होने वाला है कल के दिन निफ्टी के अंदर हम देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों अब हम वन डे के चार्ट पे आ चुके हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक बुलिश कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है निफ्टी के अंदर भी, और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे डब्लू पैटर्न का भी फॉर्मेशन हो रहा है। ठीक है दोस्तों, अगर ये नेक लाइन को ब्रेकआउट कर जाएगी ना तो अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिल सकता है अप साइड की तरफ मूवमेंट। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये लेवल मार्क कर लें, जो कि लेवल है 18,280 का। ठीक है दोस्तों, अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है कल के दिन के लिए। अगर ये कल के दिन लेवल को ब्रेकआउट करती है ना तो अच्छा खासा आप लोगों को अपसाइड की तरफ मूवमेंट देखने को मिल सकता है। और कल के दिन निफ्टी भी गैप अप खुलने की संभावना है। अगर आप लोगों ने पुट होल्ड रखा है आज के दिन तो अपना पोजीशन जो है कल 9:20 में काट लें, क्योंकि यहाँ पे जो है मार्केट का सेंटीमेंट जो है अब बुलिश है। ठीक है दोस्तों, तो अपना पोजीशन अगर आप लोगों ने पुट होल्ड कर रखा है तो अपना पोजीशन जो है 9:20 में काट ले और उसके बाद सही लेवल को देख करके फिर री एंट्री कर सकते हैं मार्केट के अंदर। ठीक है दोस्तों, अब चलिए देख लेते हैं इंट्राडे के बेस पे कौन-कौन सा लेवल निकल के आ रहा है निफ्टी के अंदर कल के दिन ट्रेड करने के लिए। तो चलिए दोस्तों अब हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं। तो देखिए दोस्तों अब हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे आ गए हैं। अब हम देख लेते हैं कल के दिन ट्रेड करने के लिए कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आ रहा है। तो देखिए दोस्तों, अगर कल के दिन निफ्टी गैप अप ओपनिंग होती है वो कौन सा लेवल होगा, वो होगा अठारह हज़ार एक सौ तिरासी का। ठीक है दोस्तों, अपने चार्ट के ऊपर इस लेवल को मार्क कर लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है कल के दिन ट्रेड करने के लिए निफ्टी के अंदर। तो अगर इसके ऊपर कल के दिन निफ्टी गैप अप ओपनिंग होती है तो ऐसे कंडीशन में हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें यहाँ पे पंद्रह मिनट का कैंडल अगर यहाँ पे सस्टेन कर जाती है तब हम यहाँ पे कॉल बाय करेंगे और यहाँ पे सिर्फ हम फिफ्टी पॉइंट का टारगेट लेके चल सकते हैं, जो कि हमारा लेवल होगा अठारह हज़ार दो सौ अड़तीस का। ठीक है दोस्तों, और इस लेवल पे हो सकता है जो सेलर एक्टिव हो सकते हैं और इस लेवल से आप लोगों को निफ्टी के अंदर गिरावट देखने को मिल सकता है। तो इस लेवल पे अगर रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होगी तो आप लोग यहाँ पे पुट बाई करें और ये अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा यहाँ पे पुट बाई करने का, क्योंकि कल Expiry भी है। तो आप लोगों का पहला टारगेट यहाँ पे पुट साइड की तरफ रह सकता है अठारह हज़ार एक सौ तिरासी का, और दूसरा टारगेट आप लोगों का यहाँ पे रह सकता है जो कि आज का क्लोजिंग है अठारह हज़ार एक सौ तिरसठ का। और तीसरा टारगेट की बात करेंगे यहाँ पे निफ्टी के अंदर पुट साइड की तरफ, वो होगा लेवल अठारह हज़ार एक सौ सैंतीस का। ठीक है दोस्तों, हम ये तीन टारगेट के लिए कल के दिन जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये तो गैप अप वाला सिनेरियो हो गया। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा लेवल अठारह हज़ार एक सौ सैंतीस का। ठीक है दोस्तों, अगर यहाँ पे पंद्रह मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब हम यहाँ पे कॉल बाय करेंगे और पहला टारगेट हमारा यहाँ पे रह सकता है अठारह हज़ार एक सौ तिरसठ का, जो कि आज का क्लोजिंग है। और क्लोजिंग प्राइस जो होता है ये लेवल अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लिया करें, क्योंकि ये नेक्स्ट डे ट्रेड करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल रहता है। ठीक है दोस्तों, तो पहला टारगेट हमारा ये रह सकता है और उसके बाद यहाँ पे हम एसएल को ट्रेल करेंगे। ठीक है दोस्तों, अगर यहाँ पे पंद्रह मिनट का कैंडल नहीं सस्टेन कर पाती, ये जो लेवल है अठारह हज़ार एक सौ सैंतीस का, और इसको ब्रेकडाउन कर देगी, तब हम यहाँ पे इमीडिएट पुट बाय करेंगे और कम क्वांटिटी के साथ यहाँ पे पुट बाय करेंगे और लंबा टारगेट यहाँ पे हम नहीं रखेंगे, सिर्फ 50 पॉइंट का हम यहाँ पे टारगेट रख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये तो दोस्तों गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो हो गया। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी फ्लैट खुलती है, लिटिल बिट गैप अप या लिटिल बिट गैप डाउन, तो ऐसे कंडीशन में क्या करना चाहिए हमें, कौन सा जोन हो सकता है? तो देखिए दोस्तों, अठारह हज़ार एक सौ तिरसठ से लेकर के अठारह हज़ार एक सौ तिरासी के बीच में अगर खुलती है, इस जोन में खुलती है, तो हमें यहाँ पे वेट करना है। या तो यहाँ पे एक पर्टिकुलर लेवल ब्रेकआउट करेगी तब हम एंट्री लेंगे, या फिर एक पर्टिकुलर लेवल यहाँ पे ब्रेकडाउन करेगी तब हम यहाँ पे एंट्री लेंगे। देखिए अगर अठारह हज़ार एक सौ तिरासी का लेवल ब्रेकआउट कर जाएगी तब हम यहाँ पे कॉल साइड की तरफ एंट्री लेंगे और टारगेट यहाँ पे ज़्यादा लंबा नहीं रखेंगे, सिर्फ 50 पॉइंट का टारगेट रखेंगे। या फिर इस लेवल को ब्रेकडाउन करेगी जो कि लेवल अठारह हज़ार एक सौ तिरसठ का, ये हमारा आज का क्लोजिंग है। ठीक है दोस्तों, अगर इसको ब्रेकडाउन करेगी तब हम यहाँ पे पुट बाय करेंगे और ये अच्छा अपॉर्चुनिटी हो सकता है यहाँ पे पुट बाइंग करने का। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे भी जो टारगेट हमारा रह सकता है सिर्फ सत्तर से अस्सी पॉइंट तक का यहाँ पे हम टारगेट रख सकते हैं पुट साइड की तरफ। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ सारे लेवल जो है आप लोगों को समझ में आ गई होगी Bank Nifty और निफ्टी की। तो दोस्तों ये जो लेवल है Bank Nifty और निफ्टी की, आप लोग अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लें ताकि आप लोगों को कल कामकाज आ सकती है। तो दोस्तों एक लाइक तो ज़रूर बनता है, क्योंकि इतना मेहनत करता हूँ, आप लोग एक लाइक भी नहीं करते हो, तो एक लाइक ज़रूर बनता है। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।